तो guys आप लोग काफी बार पूछते रहते हो कि वीडियो को trim कैसे करें हैं, वीडियो में sound effects कैसे डालें, background music कैसे लगाएं, तो A to Z जो video editing के चीज़े होती हैं, जो आपको शुरुआत में करने के लिए चाहिए हैं, वो आज में इस video में आपको सिखाने वाला हूँ, आप एक बैठके आराम से इस video को पूरा देखिएगा, इससे क्या होगा आप सारी video editing सीख जाएंगे, guys यह एक तरीके का crash course है, जो आज की इस video में provide करने वाला हूँ, और वो भी free में मैं आपको video editing सिखाऊंगा, बस दोस्तों आपस एक ही चीज मांगा रहा हूँ कि अगर आपको नहीं सीख सकते, जब आप उसको practically use करना ना शुरू करो, जब आप software को धीरे धीरे use करोगे, सारे options को explore करोगे, तब ही आप ढंक से video editing सीख पाऊगे, अगर आप सिर्फ videos देखोगे, तो आप ऐसे नहीं सीख पाऊगे, तो इस video के साथ साथ आप लोग बीच में अपना software भी चीज निकल कराती है, software, अब अगर आपको अपनी videos को edit करना है, तो आप software कहां से download करेंगे, software download करना काफी easy होता है, आपको सिर्फ अपने browser के ऊपर जाना है, और browser में आने के बाद आपको search कर देना है, software का नाम, अभी मैं आपको Filmora पे editing सिखाने वाला हूँ, तो Filmora 9 आप search क करने का आप Wondershare की official website आजाईगी, इस पर आप click कर दीजिएगा, तो यहाँ पर आपकी website खुल चुगी है, website पर दोस्तों आप जब नीचे scroll down करोगे, तो आपको एक option मिलेगा, free download, तो यहाँ पर आप click करके इसको free में download कर सकते हो, यहाँ पर आपकी window select करने के लिए पूछा पहले open कर लीजे, अब सबसे पहली जो यहाँ पर बात है वो यह है, कि जब हम अपनी videos को edit करेंगे, तो हमको अपनी video को import करना पड़ेगा, अब हम video import कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको import का option दिख रहा है, या तो आप इससे भी import कर सकते हैं, यह इसके अलावा यहाँ पर तो आपको बस इस पर click करना है, और आपकी जो भी video है, उस folder में से उसको निकाल के, आप select करके open पर click कर दीजे, तो आपकी video यहाँ पर import हो चुकी है, अब हमारी video import हो गई पर हम यहाँ से इसको directly edit नहीं कर सकते, अगर आपको इसको edit करना है, तो आपको इसको timeline पे लाना करके timeline के उपर लगा देना है, तो यहाँ पर यह आपसे पूछे का कि आप कितना fps रखना चाते हैं, आप अपने साथ से यहाँ पर fps select कर सकते हैं, तो यहाँ पर हमारी video timeline के उपर आ चुकी है, तो guys यह जो timeline होती है, यहाँ पर आप यह tool देख पा रहोंगे, इस tool से क्या होत बहुत यहाँ simple होता है, मैं आपको step by step सारी चीज़े सिखाऊंगा, और यह पूरा crash course मैं आपको free में provide कर रहा हूँ, और अगर आपको video अच्छी लगे तो please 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 बस video को like कर दीजेगा, और इस channel को subscribe कर दीजे, तो यहाँ पर timeline पर video लगाने के बाद सबसे पहली यहाँ पर ची करने के लिए, तो इस तरह किसाब switch कर पाएंगे, अब जो सबसे basic requirement होती है किसी भी editor की, वो होती है हम video को cut कैसे करें, अब video cut करना बहुत simple होता है, पर लोगों को लगता है काफी मुश्किल है, for example, अभी हमारी video यहाँ तक चलती है, और यहाँ से लेकर, यहाँ तक मुझे part cut करना है, तो cut करना बहुत simple है, यह जो laptop वाला यहाँ पर बीच में, short हा रहा है, मुझे इसको cut करना है, तो cut करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर यह tool दिख रहा होगा, यह Caesar का, आप इसके through इसको cut कर सकते हैं, बहुत simple है, आप इसको अपनी video पर लेकर आप इस हिस्से पर click करके आप delete दबा दीजे, आपकी video यहाँ पर cut हो चुकी है, जो बीच में laptop वाला part था, आप देख पा रहे हैं, वो laptop वाला part यहाँ से बिल्कुल remove हो चुका है, और हमारी video बिल्कुल smoothly चल रही है, अगर आप थोड़ा सा हिस्सा रह जाता है फिर भी, ज पूरा जो बीच में laptop वाला है, आप पर part आ रहा था, वो हमने यहाँ पर remove कर दिया है, तो कुछ इतनी आसान थरीके से आप अपने video को cut कर पाएंगे, अब cut करने के बाद, जो दूसरी main important चीज होती है, वो थी है music, काफी लोग पूछते हैं भाई, वीडियो में background music कैसे लाएंगे, जैसे की beep, car horn, camera snaps, काफी सारे आपको देखने के लिए मिल लाएंगे, और अगर आपको कोई background music add करना है, तो वो तो आप YouTube app पे through भी कर सकते हो, और आपको editor में add करना है, आपका वो favorite music है, तो उसके लिए फिर से आपको यहाँ पर media पर click करना है, यहाँ पर option है media, media पर click करने के बाद आप यहाँ पर import पर click कीजेगा, import media files पर click कीजेगा, और यहाँ पर आपका music है, उसको आप यहाँ पर import कर लीजे, और उसको आप ऐसा background music use कर पाएंगे, अब यहाँ पर हमने background music की भी बात कर लिए, अब इसके बात बात आती है title, हम अपनी वीडियो में title कैसे लगाएं, for example, मुझे यहाँ पर title लगाना है, अपने नाम का, तो यहाँ पर यह तीसरा वाला option आप देख पा रहे है, यह title है, तो इस पर जब हम click करेंगे, तो हमारे titles काफी सारे यहाँ पर layout सा जाएंगे, तो जो आप यहाँ पर title लगाना चाहते हैं, आपर काफी सा करके दिखाता हूं, यह your title hair यहाँ पर आ रहा है, तो वीडियो हाँ पर आपको your title hair आ रहा है, इसको अपना नाम लगाना है, तो लगाने के लिए आपको इस पर double click करना है, और यहाँ से इसको काट के आप प्रतिक्ष कुमार लिग दीजे, आप प्रतिक्ष कुमार मत लिग कर दिया, तो कुछ इस तरी के से आप अपने वीडियो के अंदर title add कर पाएंगे, अब इसके बाद बात आती है transition की, transition मतलब अगर आप अपने वीडियो को switch कर रहे हो, बीच में आप कुछ frame switch कर रहे हो, तो कुछ इस तरी के से आपने transitions काफी साथी देखी होंगी, यह transitions कैसे 繼續 add की जाती है, बहुत simple है guys, काफी simple है पर लोगो को लगता है काफी complicated है, आप सबसे पहले हैं यहां पर देख लिजए, यह transition है, transition लगाना बहूत simple होता है, सबसे पहले आप उस part को आपको ड्रयेग करना है और यहां पर प्लेस कर देना है और आपके यहां पर Pan American travelled की दिखा देता हूं कि मैंने आपड प्लेश्ट याराम करें है और यहां पत्र प्रशिस्चन कितने आराम से काम कर रीए куда बें हैं किण bus प्रोड । उससते फोड़ी कर लीजिए याँ पर मैंने इतना कट्राया और जहां तक आपको लुग देना है वहां पर आप कर दीजिए उतने पाइट को तो यह आप यह पर कर दो रघेटा हुआ तो इतने पाइट में मुझे पुराना वाला जो घुन एक तो यहां पर जो भी आपको एफेक्ट लगाना है यहां 70 से लगाना चाहूं तो ड्रेक करना है आपको एफेक्ट और यहां पर वीडियो में आपको प्लेस कर देना है और उतना प्लेस करना है जितना आप लगाना चाहूं यहां पर मैंने मैच कर दिया है, अब आप यहां पर देख पा रहोंगे, हमारी वीडियो के अंदर अफेक्ट लग चुका है, और अफेक्ट कितने अच्छे से काम कर रहा है, यहां पर आप देख पार होगे, वीडियो अचानक से ऐसा लग रहा है बहुत पुराने टाइम पर शूट की गई हो तो कुछ इस तरीके से यहां पर आप अपनी वीडियो में अफेक्ट भी लगा पहेंगे अब यहां पर दोस्तरों एक और बहुत इंपोर्टेंट चीज है वो है जूम आप अपनी वीडियो में जूम कैसे करोग तो इस हिस्से को कट करने के बाद आपको यहां पर राइट क्लिक करना है और आपको option मिल जाएगा crop and zoom जूम पर जाने के बाद आप इसको कुछ इस तरह के से जूम कर दीजिए यह आपका जूम हो गया अब आप यहां पर देखिएगा हमारी वीडियो में जूम अफेक्ट लग चुगा है यहां पर अगर आप कुछ बता रहे हो और आप कुछ दिखाना चाहते हो यहां पर सब काफी सिंपल है आपको यहां पर आना है और यह माइक्रोफोन का बेटन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका वोईस ओवर रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा तो काफी सिंपल है और यहां पर मैं आपको एक एडवांस टिक भी देता हूं अगर आप लोग जो आप PC पे गेम खेल ले हो या PC पे कुछ सिखा रहे हो जैसे मैं अभी सिखा रहा हूं तो आपकी रिकॉर्डिंग चाले हो जाएगे तो कुछ इस तरीके सा आप रिकॉर्डिंग कर पाऊगे तो यह जो है आपकी यहां पर वीडियो मैंने आपको पूरी एड़िट करके सिंपल है जो फिल्मोरा होता है इसकी वीडियो एडिटिंग काफी सिंपल होती है अभी आपने देखा मैंने लवाला अपक्र आपके हैं पर आपको थोड़ी एड़िए एडिटिंग सीखनी है तो इसके लिए यह वाला आप आप सॉफ्टवर देख पा रहे हैं PM ये गाना सिखा दिया गाई यह जो पूरा क्रेश कोड्स है मैं आपको फ्रीमें प्रोवाइड कर रहा हूं बस इतनी सी रिक्वेस्ट है अगर आपको सब को समझ में आ रहा है वीडियो अच्छे लग दिये तो वीडियो लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्स्राइब कर दीजे तो यहाँ पर आप देख पार हो यह हमने हाँ पर element भी add कर दिया है इसके बाद यहाँ पर आपको एक split screen का option देख रहा है अब भाई यह क्या होता है split screen का मतलब होता है आपने काफी बार serial से tv में देखा होगा दो तरफ वीडियो चलती है इसके थुरू आप double role भी create कर सकते हो यह कुछ इसरी के से work करता है यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी पहली वीडियो लगानी है जो आप लगाने चाहते हैं और यहाँ पर आपको अ काफी simple होता है अब यहाँ पर काफी सारी project settings होती है वह भी मैं आपको बताए था हूँ आप जब YouTube पर video edit करोगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा project settings तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर आपको ratio का option मिल जाएगा आप जायतर 16 ratio 9 में वीडिय कीजेगा यह काफी बड़ी अलता है और इसी के साथ में आपको उपर black border से हैं जैसी में वीडियो में आते हैं खई बार तो आपको जो है custom पर जाना पड़ेगा और जो इसका resolution है ना इसको 960 कर दीजेगा 960 करने के बाद क्या होगा यह उपर जो border होते हैं जब यह वीडिय सेव कैसे करेंगे भाई सेव करना भी बहुत सिंपल है यह एक्सपोर्ट का option दिख रहा है यहां पर आपको क्लिक करना है मैं आपको कुछ इसकी भी settings बता देता हूं यहां पर आपको अपनी वीडियो को सबसे पहले rename करना है जैसे YouTube प्रोजेक्ट कुछ इसरी किसे आप rename कर कर सकते हो जैसे कि resolution आप बड़ा भी सकते हो और कम भी कर सकते हो fps भी कम ज्यादा कर सकते हो और quality यह best better और good के बीच में switch कर सकते हो जितनी अच्छी quality होगी जितने ज्यादा frame rate होंगे उतनी आपकी वीडियो को size बढ़ जाएगा अभी आप जैसे देख पा रहे है मेरी वीड settings ही करे हो तो आपको 2-3 GB की editing करने की कोई जरूत नहीं है settings में जाईएगा resolution होता है ना सबसे पहले इसको good कर दीजे good करने के बाद आपका resolution है इसको आप कर दीजे 1280 x 720 जो की HD resolution आपका होता है frame rate कर दीजे 30 fps काफी होता है हमारी आँखोंगे और okay कर दीजे आपकी video को size 400 MB त साथ में इस वाले चैनल को subscribe पर दीजे तो guys मिलता हूं आप लोगों से आगली वीडियो में तब तक लिए stay connected